यह पढ़ेगी, लीगल के sources basically मैं आपसे discuss कर लेती हूँ, books तो यहाँ पर दे रखें, books भी मैं आपको बता दूँगी, सबसे पहले तो legal के जो आपका syllabus है, वो सारा का सारा किसी भी book में consolidated नहीं है, legal के ऐसी कोई book नहीं आती है, जिसमें फूरा का पूरा syllabus detail में समझाया है और उ इसके उपर articles होते हैं, अलग-लग topics related, तो अगर कोई भी topic आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो उस topic को आप search करके, क्या कहते हैं, इन websites related, जो भी इस पर दे रखें, articles वो read कर सकते हो, और जो भी आपको topics दिए गए हैं, जैसे for example, new sense का topic आपको समझ नहीं आ रहा, तो आप जा कर सकते हो, और फिर आपको जादा समझ में आ जाएगा, तो आपको वो help करेगा आपकी preparation के लिए, current legal affairs आपको कहां से complete करने हैं, तो यह चार website से, इस पर monthly current affairs आते हैं, 113 website से, live law, balance and SCC online, इनके monthly compendium से आप complete कर सकते हो, thank you, thank you, thank you so much, तो वहां से आपका complete हो जाएगा, books के आपको जाएगा, तो यह सारी जो बुक्स है, इस पर मोसली आपको questions मिलेंगे, कोई भी explanatory इतना जादा नहीं रहेगा, थोड़ा कम ही explanatory है, तो previous questions के लिए, आप इन में से कोई भी बुक को prefer कर सकते हो, मैं recommend करूँगी, आप दो books prefer कर लो, आप एक यह कर सकते हो, 13 years, CLAT and ALIT topic-wide solve papers, इसमें बहुत सारे questions दिएगा हैं, तो वो मिल जाएगा, यह भी ले सकते हो, DU and PU previous years, तो इन दोनों में से कोई एक ले सकते हो, इ बट आपको again question practice करने के लिए मिल जाता है तो उसके लिए better है, इसमें passage-based question नहीं मिलेंगे आपको, इसमें जो है आपके principle-based questions जाता है, बट अगें nevertheless it will help you with your preparation क्योंकि वैसे questions